नमस्कार, मैं हमिता, अमितास कीचन रेसिपीस में आपका स्वागत है, आग मैं मुधी का रायता बनाने जा रही हूँ, वैसे तो हम हर मौसम में रायता खाना पसंद करते हैं, लेकिन गर्मी ये मौसम में रायता खाने का आनन्द कुछ और ही होता है, तो चलिए हम रेसिपी स्टाट करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रिडियंस की आउशकता है, इसे बनाने के लिए हमें चाहिए दही, यहां पर मैंने एक ग्लास दही ली हूँ, जो कदीब 200 ग्राम है, और आधी कटोरी भूंदी का रायता ली हूँ, यह बूंदी का स्टाट की भर नमक आउशकता के अनुसार आपनी स्वास के हिसा के आप जो है नमक के अनुसार यूज करिए और तड़के के लिए हमें चाहिए, तीन हरी मिल्च जिसे लंबी टुकड़ों में काठीडी हूँ, तीन जो है साहुद, लाल मिल्च, करी पत्ता और आधा छोट सरसों का बीच, तो चलिए हम रायता बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, मैं इस भूंदी में यह देखे, इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, इससे कहाँ, थोड़ा सा इसका इसका अच्छी से भीग जाया है इसकरा से, यह पानी में खटा देती हूँ, इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूगी, करीब एक छोटा चम्माच इसमें मैं तेल डाल दूगी, इस तरह से, यह ऐसे ही तेल जारा होगा, हम इसमें तड़का लगाना से, स्टाल कर देंगे, यह पानी में अच्छी तरह से भीग गया है, आप चाहें तो इसको थोड़ी देल हलका गुंगुला पानी में भी डाल सकते हैं, हलका गुंगुला पानी डालने से यह एकदब नरम पड़ जाता है, इसलिए मैंने अपना नॉर्मल पानी इसमें प्यों क होता है, और नमक जो है हम अपने स्वाद के हिसाब से डालेंगे, मुंदी में भी थोड़ा सा नमक रायता है, इसलिए एक चोथाई छोटा चम्मत इसमें मैंने नमक डाली हूँ, और इसमें जो है मैं थोड़ी सी लाल मिप्ची डालतूंगे, अब यह हमारा तेल जो है गर अब मैं गयस बंद कर जाती हूँ, गयस बंद होगया, इसमें अची तरह से मिला लेते हैं, यह देखिये अची तरह से मिल गया, अब इसमें तड़के का सारा कमाल है उसमें डालों मिली इस तरफ रहे हैं इसमें जोहां और अच्छी तरफ मिलालों मिली ये उनली कराइता हमारा जटपट तयार है ये बहुत टेस्टी लगा है ज़िए आपको ये मेरी रेसिक्ले पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइपन को प्रेस करना नब मुलें ताकि जब लिए मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ आपके पास नोडिफिकेशन आता रहें साथ ही मेरे चैनल के नीजे दिये गई लिंक में जाएए और मेरे अमेजोन स्टोर से अपनी मन पसंद चीजे पर्चिस कीजे धन्यवार, नेक्स्ट वीडियो में फिरसे मुलाकात होगी, नवस्कार